तो क्या हाल है दोस्तों, मैं लेकर आ चुका हूं आप लोगों के लिए बेस्ट स्मार्ट वॉचेज जो आप लोगों को Flipkart Big Billion Days पे काफ़ी तगड़े डील्स के साथ मिलने वाली है। और इन सारी स्मार्ट वॉचेज में आप लोगों को AMOLED display, metal build quality, इसी के साथ साथ और भी काफ़ी सारे यूजफुल फीचर्स मिल जाते हैं। और ऑफकोर्स ये सारी स्मार्ट वॉचेज काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करती है। तो चलते हैं बात करते हैं इन सारी स्मार्ट वॉचेस के बारे में। और इस वीडियो के अंदर मैंने सारी सेगमेंट की स्मार्ट वॉचेस को पिक करी है। सबसे पहली होगी 1500, 2000, 3000 एंड 5000। तो चलते हैं फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, चैनल के ऊपर नए हो तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो। इस टाइप के यूजफुल कंटेंट में लेके आते रहता हूं आप लोगों के लिए। और ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सबसे पहले बात करेंगे अंडर 1500 में आने वाली स्मार्ट वॉच के बारे में। तो यहाँ पर आपको काफ़ी तगड़ी डील मिलने वाली है यार। ये स्मार्ट वॉच अभी आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ वन फोर डबल नाइन की मिल जाएगी, जो कि आती है Ambrane की तरफ से आने वाली Ambrane Wise Glaze. जी हाँ, ये स्मार्ट वॉच लॉन्च हुई थी अंडर 2000, बट अभी ये स्मार्ट वॉच आप लोग को अंडर 1500 देखने को मिल जाएगी। इस वॉच में आप लोग को 1.78 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है। अंडर 1500 काफ़ी बढ़िया डील मिलने वाली है आपको स्मार्ट वॉच के साथ। इसी के साथ साथ यहाँ पे आप लोग को 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, कॉलिंग का फीचर्स भी प्रोवाइड किया गया है। तो डेफिनेटली आप लोग इस स्मार्ट वॉच को चेकआउट कर सकते हो। सेकंड नंबर वॉच की बात करूं जो कि आती है BeatXP की तरफ से आने वाली BeatXp Vega Neo. जी हाँ, यहाँ पर आप लोग को मेटेलिक फ्रेम प्रोवाइड किया गया, वर्किंग क्राउन मिल जाता है, राउंड शेप में डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है, 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स प्रोवाइड किया गया इसी स्मार्ट वॉच में भी। इसी के साथ साथ कॉलिंग का फीचर्स मिल जाता है, voice assistant, 120 plus sports mode भी प्रोवाइड किए गए। वाटर रेटिंग की बात करें तो I P sixty eight की रेटिंग के साथ ये स्मार्ट वॉच आती है। तो पंद्रह सौ रुपए के अंदर ये भी काफी बढ़िया डील रहने वाली है। बाकी मैंने जितनी भी स्मार्ट वॉचेस यहाँ पर पिक करी है सबके ही लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब बात करेंगे अंडर 2000 वाली स्मार्ट वॉचेस के बारे में। यहाँ पर सबसे पहली स्मार्ट वॉच आती है Fire Boltt की तरफ से आने वाली Fire Boltt Apollo 3। जी हाँ, आप लोगों को अंडर 2000 काफ़ी बढ़िया लग्जरी लुक के साथ ये स्मार्ट वॉच मिल जाती है। प्रॉपर लग्जरी लुक प्रोवाइड किया गया, मेटेलिक स्ट्रैप देखने को मिल जाएगा, वर्किंग क्राउन भी प्रोवाइड किया गया। बाकी 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स मिल जाता है। इसी के साथ साथ मिलेगा Bluetooth calling, voice assistant, 120 plus sports mode भी प्रोवाइड किए गए। बाकी यहाँ पर आप लोगों को कैलकुलेटर एंड गेम जैसे अच्छे फीचर्स भी मिल जाते हैं। और ये स्मार्ट वॉच आप लोग को अंडर 2000 मिल जाती है, तो डेफिनेटली आप लोग इस वॉच को भी चेकआउट कर सकते हो। सेकंड नंबर पे स्मार्ट वॉच आती है Noise की तरफ से आने वाली Noise Evolve 3। यहाँ पर आप लोगों को काफी क्लासिक लुक के साथ ये स्मार्ट वॉच मिल जाती है, प्रॉपर मेटेलिक फ्रेम प्रोवाइड किया गया है। बाकी 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को कॉलिंग का फीचर्स भी मिल जाता है। इसके अलावा फीमेल हेल्थ केयर का भी सपोर्ट प्रोवाइड किया गया और ये स्मार्ट वॉच आप लोग को वन ट्रिपल नाइन तक की देखने को मिल जाएगी फ्लिपकार्ट पर। और अब बात करेंगे इस सेगमेंट की थर्ड स्मार्ट वॉच के बारे में, जो कि आती है Fastrack की तरफ से आने वाली Fastrack FS1 Pro।
जी हाँ, ये स्मार्ट वॉच 3500 की लॉन्च हुई थी, बट अभी ये स्मार्ट वॉच 2300 रुपीज़ की देखने को मिल रही है, लेकिन ऑफर के अंदर ये स्मार्ट वॉच आप लोग को वन ट्रिपल नाइन तक की देखने को मिल जाएगी। इस वॉच के फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आप लोग को 1.96 इंच की काफ़ी बढ़िया three D curved AMOLED display provide की गई है और इसके डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त है यार। आप लोग इस वॉच को भी आउटडोर इंडोर कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो। इसी के साथ साथ कॉलिंग का फीचर्स मिल जाता है। बाकी यार बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त प्रोवाइड करती है कंपनी। मेरे अकॉर्डिंग अंडर 2000 काफ़ी बढ़िया स्मार्ट वॉच आप लोग को मिल जाती है फास्ट ट्रैक की तरफ से। अब बात करेंगे थर्ड सेगमेंट के बारे में जो कि अंडर 3000। तो यहाँ पर सबसे पहली स्मार्ट वॉच आती है अमेज़फिट की तरफ से आने वाली Amazfit Pop 3R। जी हाँ, यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी बढ़िया एमोलेड डिस्प्ले प्रोवाइड करती है कंपनी 1.43 इंच की। इसी के साथ साथ कॉलिंग का फीचर्स प्रोवाइड किया गया। बाकी यहाँ पे हेल्थ के सारे फीचर्स मिल जाते हैं। एक्यूरेसी भी काफ़ी ज़बरदस्त प्रोवाइड करती है क्योंकि अमेज़फिट हमेशा से अपनी एक्यूरेसी के लिए जानी जाती है, तो यहाँ पर आपको डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया एक्यूरेसी मिलने वाली है। कॉलिंग क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है स्मार्ट वॉच की, तो डेफिनेटली आप लोग इसी स्मार्ट वॉच को भी चेकआउट कर सकते हो। ये स्मार्ट वॉच आप लोग को अंडर 3000 मिल जाएगी। नेक्स्ट स्मार्ट वॉच की बात करें जो कि आती है नॉइस की तरफ से, अगेन Noise Vision 3। इस स्मार्ट वॉच में आपको काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की डिस्प्ले प्रोवाइड की गई और बेजल्स भी काफ़ी कम देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर आप लोग को 1.96 इंच की बेजललेस डिस्प्ले मिल जाती है। इसी के साथ साथ metallic build working crown provide किया गया और ये स्मार्ट वॉच काफ़ी क्लासिक एंड प्रीमियम देखने में लगती है। इसी के साथ साथ मिलता है ब्लूटूथ कॉलिंग, बाकी हेल्थ ट्रैकिंग के सारे फीचर्स मिल जाते हैं। I P sixty seven की रेटिंग प्रोवाइड की गई है। बाकी यहाँ पर आप लोगों को कैलकुलेटर ऐसे अच्छे फीचर्स भी मिल जाते हैं, तो डेफिनेटली आप लोग इसी स्मार्ट वॉच को चेकआउट कर सकते हो। अभी इसके सिलिकॉन वाले वेरिएंट का प्राइस है 3499, बट ये स्मार्ट वॉच आप लोग को ऑफर में अंडर 3000 मिल जानी है। अब इस सेगमेंट की थर्ड नंबर स्मार्ट वॉच की बात करूं, पर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा यार, चैनल के ऊपर नए हो तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। थर्ड नंबर पर जो स्मार्ट वॉच है वो है Fire Boltt Le। यहाँ पर आप लोग को काफी बढ़िया क्लासिक एंड प्रीमियम लुक देखने को मिल जाएगा। साइड से आप लोग देख सकते हो क्राउन फिनिश देखने को मिल जाता है, जो कि इसके ओवरऑल लुक को और भी ज्यादा इनहेंस कर देता है। वर्किंग क्राउन प्रोवाइड किया गया, प्रॉपर मेटेलिक फ्रेम देखने को मिल जाता है। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग को 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है और इसके डिस्प्ले की क्वालिटी काफी जबरदस्त है यार। बाकी ऑफकोर्स यहाँ पे मिलता है Bluetooth calling, voice assistant, 100 plus sports mode भी प्रोवाइड किए गए। I P sixty eight की रेटिंग के साथ ये स्मार्ट वॉच आती है और डेफिनेटली आप लोग इस वॉच को भी चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोग ऑफिस वगैरह के लिए कोई स्मार्ट वॉच देख रहे हो तो डेफिनेटली इस वॉच को चेकआउट कर लेना। बातें अपनी लास्ट सेगमेंट के ऊपर जो कि अंडर 5000। यहाँ पर मैंने दो स्मार्ट वॉच को पिक करी है और ये दोनों अपने अपने प्राइस को जस्टिफाई करती है। सबसे पहली आती है अमेज़फिट की तरफ से आने वाली Amazfit G T R 2 new version. इस स्मार्ट वॉच में भी आप लोगों को मेटेलिक फ्रेम प्रोवाइड किया गया है। इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको 1.39 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है और इसके डिस्प्ले की जो क्वालिटी है ना काफ़ी ज़बरदस्त है यार।
अब तक मैंने ऐसी स्मार्ट वॉच नहीं देखी अंडर 5000 जिसकी डिस्प्ले क्वालिटी ऐसी मिले आप लोगों को। बाकी यहाँ पर डेफिनेटली मिलता है कॉलिंग का फीचर्स, इसके अलावा वॉइस असिस्टेंट, इसके अलावा और भी काफ़ी सारे यूजफुल फीचर्स मिल जाते हैं, जैसा कि 90 plus sports mode, three GB storage भी प्रोवाइड किया गया गाने को स्टोर करने के लिए। बाकी ऑफकोर्स यहाँ पे आप लोगों को फाइव एटीएम का वाटर रेटिंग भी प्रोवाइड किया गया है, तो डेफिनेटली आप लोग इसी स्मार्ट वॉच को पहन के स्विमिंग कर सकते हो, बारिश वगैरह में भी निकल सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। इस प्राइस सेगमेंट में one of the best smart watch बन जाती है। एंड इस सेगमेंट की सेकंड नंबर स्मार्ट वॉच की बात करें जो कि आती है फायरबोल्ट की तरफ से आने वाली फायरबोल्ट इनविंसिबल प्लस। यहाँ पर आप लोगों को प्रॉपर लग्जरी लुक प्रोवाइड किया गया है। इसी के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम भी देखने में लगती है स्मार्ट वॉच। यहाँ पर भी आप लोगों को 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है और इसी के साथ साथ आप लोग को इनबिल्ट 120 प्लस वॉच फेसेस मिल जाते हैं, जिसको आप लोग अपने चॉइस के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो और किसी भी वॉच फेस को आप लोग as a always on display use कर पाओगे। बाकी इसके अलावा ऑफकोर्स यहाँ पे मिलता है आपको ब्लूटूथ कॉलिंग का features, voice assistant, 300 plus sports mode भी प्रोवाइड किए गए, फोर जीबी का स्टोरेज भी देखने को मिल जाता है जहाँ पे आप लोग गाने वगैरह स्टोर कर सकते हो और भी काफ़ी सारे यूजफुल फीचर्स मिल जाते हैं। अगर आप लोग डिटेल में देखना चाहते हो तो चैनल पे जाकर चेकआउट कर सकते हो, सारी स्मार्ट वॉच की वीडियो आप लोगों को मिल जानी है। तो बस यही वो सारी स्मार्ट वॉचेस थी जहां पर आप लोग को बढ़िया बढ़िया डील्स मिल रही है। सारी स्मार्ट वॉच के लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जाकर चेकआउट कर लेना जिस भी स्मार्ट वॉच में आप लोग इंटरेस्टेड हो। तो बस आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर दो। मैं मिलूंगा आप लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।